नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं खास खबर। नए कृषि कानूनों के विरोध में किसान पिछले काफी समय से आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन अब किसान आंदोलन को लेकर अमेरिका ने अपनी पहली प्रतिक्रिया दी है। अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट ने केंद्र के कृषि कानूनों का समर्थन करते हुए कहा कि किसी भी देश में शांतिपूर्ण विरोध को लोकतंत्र की पहचान माना जाता है। ऐसे में कानूनों को लेकर हुए मतभेदों को बातचीत के जरिए सुलझाया जाना चाहिए। अमेरिका की तरफ से किसान आंदोलन को लेकर ये प्रतिक्रिया ऐसे वक्त में आई जब कई अंतर्राष्ट्रीय हस्तियों ने किसान आंदोलन को अपना समर्थन दिया। अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट ने भारत सरकार के तीनों नए कानूनों का समर्थन करते हुए कहा कि इससे भारतीय बाजारों की उपयोगिता बढ़ेगी। साथ ही स्टेट डिपार्टमेंट ने ये भी कहा कि अमेरिका ऐसे कदमों का स्वागत करता है जो भारत के बाजारों की उपयोगिता में सुधार करेंगे और निजी क्षेत्र के अधिक निवेश को बढ़ावा देंगे। हालांकि अमेरिका विदेश विभाग ने साथ ही ये भी कहा है कि विवाद को बातचीत के जरिए सुलझाया जाना चाहिए। शांतिपूर्ण विरोध एक मजबूत लोकतंत्र की पहचान है। इतना ही नहीं, कानूनों का समर्थन करते हुए अमेरिकी विदेश विभाग ने ये भी कहा है कि भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने भी शांतिपूर्ण विरोध प्रदर्शनों का समर्थन किया है। सूचना देने के जरिए और इंटरनेट एक्सेस होना अभिव्यक्ति की आज़ादी है। बता दें, दिल्ली के तीन सीमाओं पर जहां किसानों का आंदोलन चल रहा है, वहां पुलिस की सख्ती बढ़ाई गई है। टिकरी बॉर्डर पर सड़क पर बड़ी-बड़ी कील लगाने के बाद प्रशासन ने सिंघू बॉर्डर पर बैरिकेडों को सीमेंट से जोड़कर मोटी दीवार बना दी है। गाजीपुर बॉर्डर पर भी दिल्ली की तरफ से कटीली तारें लगा दी गई हैं। इतना ही नहीं, प्रदर्शन वाली जगहों पर इंटरनेट भी बंद है और आंदोलन को लेकर बनी इन खबरों को अंतर्राष्ट्रीय हस्तियां शेयर कर ट्वीट भी कर रही हैं। खास खबर में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।